हेलो फ्रेंड्स, अमीर लोगों की ऐसी दुनिया जिसमें सब कुछ सिर्फ दिखावे के लिए किया जाता है। रिश्ते भी दिखावे के हैं, कोई किसी से अटैच नहीं है। सभी अपना रिश्ता बाहर के लोगों को दिखाने के लिए जोड़ते हैं और मीडिया प्रेस में दिखाते हैं कि आइडियल फैमिली है। ऐसा ही कुछ देखने को मिलता है Karmma Calling में। Karmma Calling अमरीकी अमेरिकन शो रिवेंज का इंडियन वर्जन है। स्टोरी में इंद्राणी कोठारी यानी रवीना टंडन अलीबाग की रानी हैं और नाइन्टीज़ की पुरानी हीरोइन रह चुकी हैं। उनकी मर्जी के बिना उनके सामने किसी को खड़े रहने की हिम्मत नहीं है। वो कोठारी इंडस्ट्री की मालकिन है और हाई सोसाइटी की लाइमलाइट वाली वुमेन है। इंद्राणी की लाइफ तब बदलने लगती है जब कर्मा तलवार उर्फ अंबिका मेहरा यानी Namrata Sheth की एंट्री होती है। वो उनके पड़ोस के विला आशियाना को खरीद लेती हैं। इस विला में कभी इंद्राणी की अच्छी दोस्त डॉली यानी बलूचा का कब्जा था। कर्मा का मकसद कोठारी से बदला लेना है, जिसमें डॉली भी शामिल है। अंबिका जब आठ साल की थी तो उसके ईमानदार पिता सत्यजीत मेहरा यानी Rohit Roy को अलीबाग की अल्ट्रा रिच कोठारी फैमिली तीन हजार करोड़ के एक बैंक घोटाले में फंसा देती है। सत्यजीत को जेल हो जाती है और कोठारी मिलकर ऐसी साजिश रचते हैं कि अदालत में वो दोषी साबित हो जाते हैं। सजा काटने के दौरान जेल में ही सत्यजीत की मौत हो जाती है। अंबिका को अनाथालय भेज दिया जाता है, जहां उनके दिमाग में डाला जाता है कि उनके पिता हैवान हैं जिन्हें जिन्होंने हजारों लोगों की ज़िंदगी तबाह की है। यही अंबिका पहचान बदलकर कर्मा तलवार के रूप में कैसे ताकतवर और अमीर कोठारी फैमिली से बदले की योजना बनाती है और कैसे वो हर शख्स को बर्बाद करती है, साथ ही वो भी किसी के प्यार में डूब जाती है और वो इस मकसद में कितनी कामयाब होती है, ये जानने के लिए आपको सीरीज़ देखनी होगी। Ruchi Narain ने इसका डायरेक्शन किया है। डायरेक्शन ठीक ठाक है क्योंकि इतना दमदार नहीं है, मतलब आपको फर्स्ट एपिसोड से ही स्टोरी का प्लॉट समझ आ जाता है। अब उतनी एक्साइटमेंट नहीं है कि आगे क्या होगा। सीरीज़ रिवेंज की कहानी माइक केली और जो फेजियो ने लिखी है, जिसे रुचि ने थोड़ा मॉडिफाई किया है। इसके डायलॉग पूर्वा नरेश ने लिखे हैं, ले, लेकिन डायलॉग में कोई खास दम नहीं है। कर्मा की बात पूरी सीरीज़ में चलती रहती है, अच्छे कर्म, बुरे कर्म, कर्मों का फल। कभी ऐसा लगता है कि ज्ञान कुछ ज़्यादा ही हो गया। स्क्रीन प्ले बहुत कमज़ोर है। एक्चुअली वो रिवेंज वाली फीलिंग जो आनी चाहिए सीरीज़ को देख के, वो मिसिंग है।
इस सीरीज़ के किरदारों के साथ भी अटैचमेंट नहीं हो पाता। इसकी सबसे बड़ी नेगेटिव बात यह है कि सीरीज़ में कर्मा इतनी आसानी से सब करती जाती है और अपने आप को शक्तिशाली समझने वाली इंद्राणी कुछ जान नहीं पाती, कुछ अजीब है। कर्मा के पास इतना पैसा कहाँ से आया, ये एक क्वेश्चन मार्क है। कर्मा की प्लानिंग बिल्कुल बेतुकी है, डायलॉग डिलीवरी में भी दम नहीं है, वो सिर्फ कर्मा कर्मा की बात करती रहती हैं, मतलब वो खुद क्या काम करती हैं ये दिखाया ही नहीं है। एक्टिंग की बात करें तो रवीना के कपड़े अच्छे हैं लेकिन और एक्टिंग भी ठीक है, मतलब बाकी सबसे अच्छी है, वो फीलिंग देती हैं कि वो एक रिच वुमन है। नम्रता में कॉन्फिडेंस तो है परंतु कहीं कहीं उनके एक्सप्रेशन सही से नहीं दिखते। जैन खान के रोल में Viraf Patel का काम अच्छा है। Rohit Roy फ्लैशबैक स्टोरी में एक्टिंग तो वो अच्छी करते हैं परंतु उनके सामने रवीना टंडन थोड़ी बड़ी बड़ी नज़र आती हैं। आहान के रूप में Varun Sood रवीना के बेटे के किरदार में अच्छे हैं और देव्यांशी सेन इंस्टाग्राम में लाइक शेयर के पीछे भागने वाली और माँ से लड़ने वाली बेटी के किरदार को अच्छे से निभाती हैं। डॉली के रूप में बलूचा की एक्टिंग अच्छी है। शतर फिगर फिगार ने राज्यसभा सांसद के किरदार को ठीक से निभाया है। गुरु हीलर दया माँ के रूप में अल्पना बूच अपने किरदार के साथ न्याय करती हैं। समीर के रूप में Vikramjeet Virk का काम बहुत अच्छा है और बाकी सभी कलाकार अपने अपने किरदार में ठीक है। ये एक रिवेंज स्टोरी के साथ लव ट्रायंगल भी है। एलिट क्लास के मुस्कुराते दिखावटी चेहरों के पीछे का खालीपन, अंधेरा, ढकोसला, दबदबा कायम रखने के लिए चैरिटी शो, धोखा, सभी कुछ दिखाया है इसमें। लेकिन फिर भी बहुत सवाल छोड़ जाती है ये सीरीज़ अगले सीज़न के लिए। बहुत ज़्यादा टर्न ट्विस्ट को सोचकर सीरीज़ मत देखिएगा। एक सीन के बाद दूसरा सीन आप अपने आप दिमाग में बना लेंगे कि क्या आने वाला है। ज़्यादा अच्छी रिवेंज सीरीज़ नहीं कह सकते, बहुत दिलचस्प रिवेंज ड्रामा सीरीज़ ये नहीं बन पाई है, बस टाइम पास बनकर रह गई है। सो, आप इंजॉय करें karmmacalling.